दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने पोल्ट्री जो फार्मिंग है उसको हम लोग कंप्लीट किए थे। दोस्तों, उसके बाद जो अगला सिलेबस UPSC UPSC में जो मेंशन है, अगला जो टॉपिक वो हमारा है Agro-climatic जोन। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग Agro-climatic जोन को यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। तो देख लेते हैं Agro-climatic जोन में हम लोग क्या-क्या यहाँ पे स्टडी करेंगे। सबसे पहले देखेंगे purpose क्या है Agro-climatic जोन का, क्यों बनाया गया था Agro-climatic जोन, और Agro-climatic जोन की डिफिनीशन क्या है। डिफिनीशन दोस्तों यहाँ पे एफ ए ओ द्वारा दो दी गई है, फूड एंड Agriculture ऑर्गेनाइजेशन। 1983 में जो डिफिनीशन दी गई है उसको यहाँ पे डिस्कस करेंगे। फिर देखें किस बेसिस पे इसको डिवीजन किया गया है इंडिया को Agro-climatic जोन में, उनके variables क्या हैं उसको भी देखेंगे। और साथ साथ यहाँ पे जो इंडिया को 15 क्लाइमेटिक जोन में, Agro-climatic जोन में डिवाइड किया गया है as per planning commission, planning commission के द्वारा, उसको भी यहाँ पे थोड़ा डिटेल में हम लोग स्टडी करेंगे। दोस्तों UPSC की बात करें तो यहाँ पे प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन बनते हैं Agro-climatic जोन का और फिर मेंस में भी बनते हैं। प्रीलिम्स में आपसे ये पूछा जा सकता है Agro-climatic जोन को कौन डिफाइन किया है, तो डिफाइन यहाँ पे एफ ए ओ किया गया। और कौन यहाँ पे इसको डिवाइड किया है 15 Agro-climatic जोन में, तो आप बोल सकते हो यहाँ पे कि जो आ, डिवीजन जिन्होंने किया है वो हमारा प्लानिंग कमीशन ने किया है। ठीक है, प्लानिंग कमीशन ने किया है। इसके अलावा यहाँ पे पूछा जा सकता है कि कब किया है, तो 1988 में प्लानिंग कमीशन ने किया था, लेकिन एफ ए ओ ने यहाँ पे डिफाइन किया था 1983 में। तो सारे प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से भी इम्पोर्टेंट है, लेकिन मेंस के पर्सपेक्टिव से ऐसा क्वेश्चन यहाँ पे बन सकता है या बने हुए हैं कि Agro-climatic जोन को डिफाइन करो और कितने Agro-climatic जोन में बांटा गया है उसको भी यहाँ पे मेंशन कीजिए, और साथ साथ किसी एक Agro-climatic जोन को आप डिटेल में डिस्क्राइब कीजिए। ठीक है, तो ये हमारा UPSC के द्वारा इस टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं। स्टेट पीसीएस की बात करें दोस्तों, तो स्टेट पीसीएस में आपको Agro-climatic जोन कितने हैं वो पूछे जा सकते हैं, और जिस स्टेट पीसीएस के आप एग्जाम दे रहे हैं वहाँ पे कौन से Agro-climatic जोन है उसके बारे में डिटेल में पूछे जा सकते हैं। जैसे यूपी पीसीएस की बात करें तो यूपी पीसीएस में यहाँ पे गंगेटिक को कितने Agro-climatic जोन में, गंगेटिक रीजन को कितने Agro-climatic जोन में डिवाइड किया गया है, इस पे क्वेश्चन बने हुए हैं और आगे भी बन सकते हैं। तो दोस्तों Agro-climatic जोन स्टेट पीसीएस या UPSC के पर्सपेक्टिव से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। दोनों ही प्रीलिम्स और मेंस में दोनों में क्वेश्चन पूछे जाते हैं Agro-climatic जोन से। तो चलो दोस्तों, इसी को ध्यान में रखते हुए आज हम लोग सारे कॉन्सेप्ट को यहाँ पे क्लियर करने की कोशिश करेंगे Agro-climatic जोन से रिलेटेड।
तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे पर्पस की बात करते हैं, क्यों Agro-climatic zones को बनाया गया था। दोस्तों आपको पता होगा कि 1960 से 1970 तक हमारे इंडिया में ग्रीन रिवोल्यूशन का दौर रहा है, यानी ग्रीन रिवोल्यूशन चल रही थी। उस समय नए नए जो एग्रीकल्चर की टेक्नोलॉजी थी वो इम्प्लीमेंट की जा रही थी कहाँ पे, जहाँ पे इरिगेशन की सुविधा उपलब्ध थी। तो जहाँ पे इरिगेशन की सुविधा उपलब्ध थी वहाँ पे ग्रीन रिवोल्यूशन को इम्प्लीमेंट किया गया और इससे निगेटिव आउटकम क्या आया कि रीजनल जो डिस्पैरिटी थी वो हमारी बढ़ गई, यानी कि जहाँ पे ग्रीन रिवोल्यूशन इम्प्लीमेंट किया गया वो हमारा ज़्यादा डेवलप्ड हो गया। जैसे आप देख सकते हो कि पंजाब, हरियाणा और वेस्टर्न यूपी ज़्यादा डेवलप्ड हो गए as compare to eastern UP, Bihar, West Bengal. तो यहाँ पे रीजनल एक डिस्पार्टी देखने को मिली, इंक्रीज हो गई रीजनल डिस्पार्टी डेवलपमेंट के चलते, ग्रीन रिवोल्यूशन के चलते। तो उसी को ध्यान में रखते हुए रीजनल डिस्पार्टी को कम करने के लिए यहाँ पे गवर्नमेंट ने क्या किया कि प्लानिंग कमीशन आप बोल सकते हो, उसमें प्लानिंग कमीशन था, तो जो सातवां प्ला, प्लानिंग कमीशन था, सेवेंथ प्लानिंग कमीशन 1985 से 1990 के बीच में, तो इन्होंने क्या किया कि एग्रीकल्चर को रीजनल डिस्पार्टी यानी रिड्यूस करने के लिए एक माइक्रो लेवल का प्लान होनी चाहिए, यानी कि एग्रीकल्चर में रीजनलाइजेशन का कॉन्सेप्ट लाया, यानी कि पूरे इंडिया में एग्रीकल्चर को अलग-अलग रीजनल रीजन में बांट देने का, यानी जोन में बांटने का यहाँ पे प्लानिंग किया। तो प्लानिंग कमीशन यहाँ पे 15 Agro-climatic zones में डिवाइड किया। कब? 1988 में। कौन सी प्लानिंग, कौन से आ, आप बोल सकते हो फाइव ईयर प्लान में, सेवेंथ फाइव ईयर प्लान, और वो हमारा ड्यूरेशन है 1985 से 1990 में। तो यहाँ पे बोल सकते हो पर्पज मेन क्या था, मेन था कि यहाँ पे ग्रीन रिवोल्यूशन के जो आउटकम हुए थे, रीजनल डिस्पैरिटी जो इंक्रीज हुई थी उसको दूर करने के लिए Agro-climatic zones का कॉन्सेप्ट लाया गया। दोस्तों इसके अलावा यहाँ पे ध्यान रखा गया कि एग्रीकल्चर को रीजनल करेक्टरिस्टिक दे, यानी कि रीजनल लेवल पे वहाँ पे प्लानिंग की जाए कि मान लो जिस Agro-climatic zones में जिस तरह से क्लाइमेट सूटेबल होगा उसी तरह से क्रॉप को उगाए जाएंगे, इससे क्या होगा, प्रोडक्टिविटी भी बढ़ेगा और माइक्रो लेवल का एग्रीकल्चर प्लानिंग होगा। तो इसी पर्पज को ध्यान में रखते हुए प्लानिंग कमीशन ने इंडिया को 15 क्लाइमेटिक जोन में डिवाइड किया था। दोस्तों अब आते हैं Agro-climatic zones की डिफिनीशन। दोस्तों प्लानिंग कमीशन से पहले ही यहाँ पे food and agriculture organisation FAO ने 1983 में Agro-climatic zones को डिफाइन किया था। यानी डिस्कशन पहले से ही स्टार्ट हो गई थी कि रीजनल जो डिस्पैरिटी है उसको कैसे दूर किया जाए। तो यहाँ पे डिफिनेशन आप देख सकते हो agro climate food and agriculture organisation के द्वारा जो डिफिनेशन दी गई है उसमें बोला गया है कि Agro-climatic zone is the land unit with represent the major climate and growing period precisely. इसका मतलब है Agro-climatic zones एक एरिया है, ठीक है, एक लैंड की एक एरिया है जो आप बोल सकते हो एक होमोजेनिटी मेंटेन करती है। किस क्षेत्र में, यहाँ पे क्लाइमेटिक क्षेत्र में। यानी यहाँ पे आप देखोगे मान लो एक बड़ा एरिया है, ठीक, एक बड़ा एरिया है, इसमें Agro-climatic जोन डिवाइड करने हैं तो मान लो तीन Agro-climatic जोन डिवाइड किए, तो यहाँ पे क्या करेगा, ये हमारा एक क्लाइमेट को रिप्रेजेंट करेगा, दूसरा क्लाइमेट ये रिप्रेजेंट करेगा, तीसरा क्लाइमेट ये करेगा, यानी कि इन दोनों में क्लाइमेट में डिफरेंस होंगे, तो एक होमोजेनिटी मेंटेन होगा मेजर क्लाइमेट का उस एरिया में। और यहाँ पे growing period, growing, growing period का मतलब है यहाँ पे कि यहाँ पे ड्यूरेशन नहीं बोला है, ठीक है। ग्रोइंग पीरियड का मतलब यहाँ पे, आ, हो जाएगा कि खरीफ में वहाँ पे फसल ग्रोइंग की जाती है कि रबी में या जायद में, किस तरह से की जाती है, तो उसको यहाँ पे दोनों को ध्यान में रखते हुए Agro-climatic जोन में डिवाइड किया गया। तो यहाँ पे डिफरेंस एक बार फिर देख लेते हैं। Agroclimatic zone is the land unit that represent the major climate and growing period precisely. इसका मतलब है कि जो इंडिया में डिफरेंट क्लाइमेट्स हैं उसी को एक्सटेंशन करके यहाँ पे एग्रीकल्चर की कैरेक्टरिस्टिक को यहाँ पे दे दिया गया है, उसमें ग्रोइंग पीरियड को इंक्लूड करके जो क्लाइमेट डिफरेंट क्लाइमेट थे इंडिया में उसी को एक्सटेंशन करके यहाँ पे Agro-climatic जोन में डिवाइड किया गया है। तो ये हमारा डिफिनेशन हो गया। दोस्तों इसकी वेरिएबल की बात करें तो वेरिएबल में आप देख सकते हो दो मेजर वेरिएबल है, जैसा कि डिफिनेशन से ही हमें पता चल गया है कि पहला है कि यहाँ पे Agriculture variable की बात करें तो ग्रोइंग पीरियड, ग्रोइंग पीरियड का मतलब है यहाँ पे किसमें, आ, किस पीरियड में वहाँ पे फसल ग्रो की जा रही है, किसके लिए सूटेबल है। दूसरा यहाँ पे क्लाइमेट वेरिएबल, ठीक है, तो क्लाइमेट वेरिएबल का मतलब है यहाँ पे कि टेम्परेचर, रेनफॉल जो हमारे, आ, है वहाँ पे किस, किस टाइप की रेनफॉल है, कब आती है रेनफॉल, टेम्परेचर वहाँ पे क्या है, वहाँ पे एटमॉस्फेयर में मॉइस्चर क्या है, ठीक है, ह्यूमिडिटी क्या है, तो सारे कुछ को कंसिडर करके क्लाइमेट और ग्रोइंग पीरियड दो वेरिएबल को कंसिडर करके इंडिया को पंद्रह क्लाइमेटिक जोन में डिवाइड किया गया है। तो हमारे दो मेजर वेरिएबल है, इसको भी आप ध्यान रखना, ठीक है। अब चलते हैं यहाँ पे कि 1988 ने में प्लानिंग कमीशन ने जो 15 Agro-climatic जोन में इंडिया को डिवाइड किया है वो क्या-क्या है, इसको भी दोस्तों हम लोग एक एक करके डिटेल में स्टडी करेंगे। लेकिन यहाँ पे UPSC क्या है, कंप्लीट नहीं पूछा, पूछता है कि कंप्लीट आप डिप इसका एक्सप्लेन करो, इसमें से बोल देगा कि आप 15 क्लाइमेटिक जोन में डिवाइड करो इंडिया को और किसी एक को डिटेल में आप एक्सप्लेन करो, ठीक है। यदि किसी स्टेट पीसीएस को आप तैयारी कर रहे हो तो आप पर्टिकुलर वहाँ की जो Agro-climatic जोन है उसी को आप ध्यान में रखते हुए आप अपना तैयारी कर सकते हैं। तो देखते, देख लेते हैं पंद्रह एग्रो, Agro-climatic जोन इंडिया में कौन-कौन सी है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देखो वेस्टर्न हिमालय, यहाँ पे वेस्टर्न हिमालय, वेस्टर्न हिमालय में आप देख सकते हो, इसको डिटेल में देखेंगे, लेकिन वेस्टर्न हिमालय में आपको अलग ही क्लाइमेट देखने को मिलेंगे जो यहाँ पे रीजन है एज कंपेयर टू यहाँ पे सिक्स और फिफ्थ वाले में। तो यहाँ की जो क्लाइमेट है, यहाँ के क्लाइमेट है, दोनों में डिफरेंसेस आपको देखने को मिलेंगे और साथ साथ यहाँ पे ग्रोइंग जो पीरियड है उसमें भी डिफरेंस देखने को मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पे मान लो, आ, विंटर में यहाँ पे खेती नहीं की जाती है क्योंकि यहाँ पे अलाउ नहीं करता, लेकिन आप देख सकते हो सिक्स्थ और फिफ्थ में यहाँ पे विंटर में भी खेती की जाती है। तो ग्रोइंग पीरियड भी यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिलेगा दोनों में, और यहाँ पे आपको क्लाइमेट भी डिफरेंस देखने को मिलेगा।
तो दोस्तों हिमालयन आप इसको रिलेट कर सकते, देखो बहुत ईजिली है इसको रिमेंबर करना, कैसे, क्योंकि आपको पता होगा फिजियोग्राफिक जो डिवीजन है, तो फिजियोग्राफिक डिवीजन में कौन कौन से हमने देखा था, हिमालयन को देखा था और नॉर्दर्न प्लेन को देखा था, पेनिनसुलर जो इंडिया है उसको भी देखा था, और यहाँ पे कोस्टल प्लेन्स भी थे वो हम लोग देखे थे। तो उसी को ध्यान में रखते हुए इसको एक बार देख लेते हैं कैसे आप इसको मेमोराइज कर सकते हैं। तो दोस्तों हिमालयन जो रीजन है, हिमालयन में दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है, क्योंकि वेस्टर्न जो हिमालयन की जो क्लाइमेट है वो ईस्टर्न हिमालय की जो क्लाइमेट है उससे डिफरेंट होते हैं। तो हिमालयन रीजन को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है, वन और टू में। फिर आते हैं प्लेन, ग्रेट इंडियन प्लेन को। ग्रेट इंडियन प्लेन को आप देख सकते हो यहाँ पे कि चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। एक यहाँ पर, यहाँ पे लोअर गंगेटिक प्लेन, फिर यहाँ पे आपको मिडिल गंगेटिक प्लेन, फिर अपर गंगेटिक प्लेन, यहाँ पे ट्रांस गंगेटिक प्लेन। तो नॉर्दर्न जो प्लेन है उसको चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। इसको भी आप इजीली रिमेंबर कर सकते हो। हमारा ईस्ट टू वेस्ट मूव कर रहा है, ठीक है, तो इसको भी आप इजीली रिमेंबर कर सकते हो। फिर देखो यहाँ पे पेनिनसुलर इंडिया की बात करें तो नॉर्दर्न प्लेन से नीचे आप देखोगे क्लाइमेट में वेरिएशन देखने को मिलते हैं, क्योंकि जैसे जैसे ये सी से दूर जाता है वो हमारे रेनफॉल में भी चेंज होते हैं, इंटीरियर होता है रेनफॉल चेंज होते हैं, और यहाँ पे ग्रोइंग पीरियड उसी तरह से इफेक्टिव हो जाते हैं। तो आप देख सकते हो कि यहाँ से फिर हमारा छः के बाद सातवां जो स्टार्ट हुआ है वो हमारा यहाँ पे स्टार्ट हुआ है, इसको बोलेंगे ईस्टर्न प्लेट्यू, ठीक है। तो नागपुर वाले को अलग रीजन डिवाइड किया है ईस्टर्न प्लेट्यू, फिर आप जाओगे फिर वेस्ट जाओगे तो हमारा यहाँ पे सेंट्रल प्लेट्यू हिल, फिर आप जाओगे यहाँ पे नीचे तो हमारा एक वेस्टर्न प्लेट्यू हिल्स आ जाएंगे नौ, फिर दस आप जाओगे तो यहाँ पे सदर्न प्लेट्यू, सदर्न प्लेट्यू। तो आप देख सकते हैं पेनिनसुला इंडिया के जो इंटीरियर पार्ट है उसको भी चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। तो पैटर्न आप देख सकते हो, हिमालयन रीजन को दो पार्ट में, नॉर्दर्न प्लेन को चार पार्ट में, फिर पेनिनसुला जो इंडिया है उसको भी चार पार्ट में। अब हमारी बच गई हमारे कोस्टल प्लेन्स, तो आप देख सकते हो ईस्टर्न कोस्टल प्लेन को अलग ही रीजन में डिवाइड किया गया, फिर वेस्टर्न जो कोस्टल प्लेन है उसको भी अलग रीजन में, फिर यहाँ पे गुजरात का रीजन, और फिर यहाँ पे जो एरिड रीजन है राजस्थान का वो हमारा, फिर हमारा अगला जो है आइलैंड्स। तो पंद्रह आप इजीली यहाँ पे रिमेंबर कर सकते हो, क्योंकि फिजियोग्राफिक डिवीजन है उसी को छोटे छोटे पार्ट में यहाँ पे डिवीजन कर दिया है। तो देख लेते हैं पंद्रह कौन कौन सी है। सबसे पहले वेस्टर्न हिमालय, फिर ईस्टर्न हिमालय, फिर हमारे यहाँ पे लोअर गंगेटिक प्लेन, फिर यहाँ पे मिडिल गंगेटिक प्लेन, फिर यहाँ पे अपर गंगेटिक प्लेन, फिर ट्रांस गंगेटिक प्लेन। सातवां हमारा आ गया। सीक्वेंस भी आप अच्छे से इसको मेमोराइज करना। ऐसे ही आ, बहुत सारे जो बुक्स हैं डिटो सेम ऐसे ही वहाँ पे बनाए गए हैं, तो आपको ऐसे ही रिमेंबर करने हैं।
फिर सातवां यहाँ पे ईस्टर्न प्लेट्यूस एंड हिल्स, फिर यहाँ पे सेंट्रल प्लेट्यूस एंड हिल, फिर यहाँ पे आपको वेस्टर्न प्लेट्यू हिल्स, यहाँ पे फिर सदर्न प्लेट्यू एंड हिल्स, फिर आपका यहाँ पे east coast plain, west coast plain, Gujarat plains और यहाँ पे वेस्टर्न ड्राई प्लेन्स या राजस्थान प्लेन या आइलैंड्स। ये हमारा पंद्रह डिवीजन हो गया Agro-climatic डिवीजन। किसी पे, किसके बेसिस पे डिवाइड किया गया है? क्लाइमेट और ग्रोइंग पीरियड के बेसिस पे। तो चलो दोस्तों अब यहाँ पे एक एक करके थोड़ा सा डिटेल हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि यदि एग्जाम में पूछ ले जाते हैं तो हमें क्या लिखने हैं। तो वेस्टर्न हिमालय, तो वेस्टर्न हिमालय के एरियाज आप देखोगे, जैसा कि मैप से ही क्लियर हो गया होगा कि जम्मू कश्मीर का एरिया इंक्लूडेड है, लद्दाख की एरिया इंक्लूडेड है, हिमाचल प्रदेश की एरिया इंक्लूडेड है और उत्तराखंड की भी एरिया इंक्लूडेड है, लेकिन उत्तराखंड में जो प्लेन एरिया है, जो सदर्न पार्ट है, प्लेन एरिया है, उसको इंक्लूड नहीं किया गया है। तो हमारे वेस्टर्न हिमालयन है, इसमें आप एक को एक होमोजेनिटी देखने को मिलेगी यहाँ पे रेनफॉल में भी और टेम्परेचर में भी, यानी क्लाइमेट में यहाँ पे होमोजेनिटी देखने को मिलेगी और साथ साथ यहाँ पे ग्रोइंग जो पीरियड है उसमें भी होमोजेनिटी देखने को मिलेगी, एक पैटर्न देखने को मिलेगा एग्रीकल्चर का इसमें वेस्टर्न हिमालय में। रेनफॉल यहाँ पे 100 से 200 सेंटीमीटर के एवरेज बीच में होता है और विंटर में रेनफॉल होता है ज़्यादातर। हिली टेरेन है, लो टेम्परेचर होता है all the year. Major crop आप देख सकते हो तो प्लांटेशन क्रॉप है, जैसे वॉलनट हो गया, लीची हो गया, आलमंड्स हो गया, चेरीज हो गया, सेफर्न हो गया। तो यहाँ पे प्लांटेशन क्रॉप एक यूनिक आपको यहाँ पे क्रॉपिंग की पैटर्न देखने को मिलेंगी, कौन सी? वेस्टर्न हिमालय में। अब चलते हैं दूसरा यहाँ पे है ईस्टर्न हिमालय। तो मैप से ही क्लियर हो गया था ईस्टर्न हिमालय हमारे ऑल नॉर्दर्न जो नॉर्थ ईस्टर्न जो स्टेट हैं वो हमारे इंक्लूडेड हैं, इंक्लूडिंग यहाँ पे है वेस्ट बंगाल की जो दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट है वो हमारे इंक्लूडेड है। यहाँ पे यूनिक कैरेक्टरिस्टिक आप देख सकते हो कि सारे जो एरिया है ईस्टर्न हिमालय एक एक हिली एरिया है और यहाँ पे वर्ल्ड की सबसे हाईएस्ट रेनफॉल यहाँ पे होती है ईस्टर्न हिमालय में। क्रॉप्स की बात करें तो राइस और फिश इंटीग्रेटेड क्रॉप यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं नॉर्थ ईस्ट रीजन में, जनरली आपको अरुणाचल प्रदेश में। ऑरेंज की क्रॉपिंग क्रॉप होती है, टी की प्लांटेशन होती है, तो ये हमारे मेजर क्रॉप हो गया। माइनर क्रॉप तो सारे कुछ यहाँ पे देखने को मिलेंगे, लेकिन मेजर यहाँ पे क्रॉप हो जाएगी orange, fish and rice and teas. ठीक है, तो हमारे ईस्टर्न हिमालय की एग्रोक्लाइमेट रीजन की कैरेक्टरिस्टिक है। अब चलते हैं तीसरा यहाँ पे लोअर गंगेटिक प्लेन। मैप से क्लियर हो गया था लोअर गंगेटिक प्लेन हमारी वेस्ट बंगाल एक्सेप्ट दार्जिलिंग, दार्जिलिंग हमारा सेकेंड Agro-climatic जोन में इंक्लूड कर दिया गया था। तो वेस्ट बंगाल वाली रीजन है और ईस्टर्न बिहार वाली रीजन है, ये हमारी लोअर गंगेटिक प्लेन है। क्रॉप्स की बात करें तो यहाँ पर राइस क्योंकि हाई हाई रेनफॉल होती है, ये क्लोज टू सीज है, ठीक है, तो राइस यहाँ पे कल्टिवेटेड होती है। जूट की कल्टीवेशन होती है क्योंकि वाटर लॉगिंग होती है, यहाँ पे रेनफॉल ज़्यादा होता है। फिर पोटैटो की भी कल्टीवेशन होती है। तो मेजर क्रॉप यहाँ पे राइस, जूट और पोटैटो है लोअर गंगेटिक रीजन में।
अब चलते हैं गंगेटिक रीजन के अगला जो पार्ट है मिडिल गंगेटिक प्लेन। तो मिडिल गंगेटिक प्लेन इसके ऊपर आप जाओगे वेस्टर्न साइड में तो यहाँ पे as compare to lower Gangetic plain rainfall यहाँ पे थोड़ा सा कम होगा, क्योंकि आप जैसे जैसे सी से दूर जाओगे रेनफॉल कम होती जाती है। तो ईस्टर्न यूपी, वेस्टर्न बिहार दोनों को इंक्लूड करके मिडिल गंगेटिक प्लेन यहाँ पे बनाया गया है। क्रॉप्स की बात करें तो अगेन यहाँ पे राइस, मेज और वीट यहाँ पे कल्टीवेशन की जाती है। तो हमारा मिडिल गंगेटिक प्लेन है। फिर इसके ऊपर जाओगे दोस्तों ईस्टर्न पार्ट में तो अगेन यहाँ पे rainfall as compare to middle Gangetic plain rainfall यहाँ पे कम हो जाएगी अपर गंगेटिक प्लेन में। एरियाज की बात करें तो central and western UP, plain area of Uttarakhand, ये हमारे इंक्लूड हो जाएंगे अपर गंगेटिक प्लेन में। क्रॉप्स की बात करें तो राइस, वीट और शुगर केन यहाँ पे क्रॉप होते हैं अपर गंगेटिक प्लेन में। दोस्तों यहाँ पे अगला जाते हैं trans Gangetic plain. Trans Gangetic plain ये गंगा के द्वारा नहीं बनाया गया है। यहाँ पे इंडस वाली जो प्लेन है जैसे पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और नॉर्दर्न राजस्थान, ये हमारा ट्रांस गंगेटिक प्लेन में आता है। यहाँ पे आ, जो इंडस की जो ट्रिब्यूटरीज है सतलज, उसके द्वारा ये बनाया गया प्लेन है। तो यहाँ पे क्रॉप्स देख सकते हो, wheat, grams, pulse, sugar cane, rice, ये मेजर क्रॉप है ट्रांस गंगेटिक प्लेन में। दोस्तों अब चलते हैं पेनिनसुलर इंडिया को कितने Agro-climatic जोन में डिवाइड किया गया है। अगेन पेनिनसुलर इंडिया को चार Agro-climatic जोन में डिवाइड किया गया है। पहला देते हैं यहाँ पे नागपुर की जो प्लेट्यू है उसको ईस्टर्न प्लेट्यू एंड हिल्स बोलते हैं। तो नागपुर के एरिया, नागपुर के एरिया का मतलब यहाँ पे झारखंड यानी सराउंडेड एरिया, झारखंड हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, उड़ीसा हो गया, वेस्ट बंगाल का कुछ एरिया, सारा कुछ मिला के यहाँ पे नाग, छोटा नागपुर एरिया है वो हमारा मिनरल रिच एरिया है, उसको बोलते हैं ईस्टर्न प्लेट्यू एंड हिल्स। इसमें आपको राइस, मिलेट, ग्राउंडनट की यहाँ पे ज़्यादा पैदा की जाती है। फिर आप इसके वेस्ट में जाओगे तो आपको मिलेंगे सेंट्रल प्लेट्यू एंड हिल्स। इसकी एरिया आप देखोगे तो बुंदेलखंड, बाघेलखंड, विंध्याज, ईस्टर्न मालवा प्लेट्यू सारे इंक्लूड करके हमारा सेंट्रल प्लेट्यू एंड हिल्स है। यहाँ पे मेजर क्रॉप्स आप बात करोगे तो कॉटन, सोयाबीन और पल्स यहाँ पे खेती की जाती है सेंट्रल प्लेट्यू एंड हिल्स में। इसके थोड़ा सदर्न में जाओगे और वेस्टर्न में जाओगे तो यहाँ पे वेस्टर्न प्लेट्यू एंड हिल्स मिलेंगे। इसको आप बोल सकते हो वेस्टर्न डेक्कन्स, मालवा प्लेट्यू भी इंक्लूडेड है थोड़ा सा। अब यहाँ पे क्रॉप्स की बात करें तो कॉटन, मिलेट और पल्स यहाँ पे वेस्टर्न प्लेट्यू रीजन में उगाए जाते हैं। फिर दोस्तों सदर्न जो प्लेट्यू है वहाँ पे आप देख सकते हो कि सदर्न डेक्कन के जो एरियाज हैं महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु के जो एरिया सराउंडिंग एरिया है वहाँ पे उसको बोलते हैं सदर्न प्लेट्यू रीजन। यहाँ पे आपको यूनिक क्लाइमेट देखने को मिलेंगे, ग्रोइंग पीरियड भी यूनिक देखने को मिलेगा। यहाँ पे कॉटन, मिलेट, टी, स्पाइस यहाँ पे ज़्यादातर ग्रो किए जाते हैं। ठीक है, तो वेस्टर्न घाट वाला रीजन ये हमारा आ जाएगा। यहाँ पे स्पाइस की खेती ज़्यादा होती है, तो यूनिक कैरेक्टरिस्टिक यहाँ पे सदर्न प्लेट्यू रीजन का।
फिर यहाँ पे दोस्तों eastern coastal plains agroclimatic zone अगला है। तो ईस्टर्न कोस्टल प्लेन्स, ठीक है, नाम से पता है कि ईस्टर्न कोस्टल वाली जो एरिया वाली जो प्लेन है वो हमारे अगला क्लाइमेटिक जोन है। उसकी एरिया आप देखोगे तो coastal area of Orissa, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, यानी कोरोमंडल वाली एरिया पूरा आ, आप बोल सकते हो eastern coastal agroclimatic zone ये हमारा है। इसमें आप देखो क्रॉप्स देखोगे तो rice, jute, tobacco, sugar cane ये हमारी मेजर क्रॉप्स है eastern coastal plains agroclimatic zone में। दोस्तों अगला है आप देख सकते हो western coastal plains agroclimatic zone. यहाँ पे एरिया देखोगे तो coastal area Maharashtra, Karnataka, Kerala coast, ये सारे western coastal plain agroclimatic zone के अंतर्गत आता है। क्रॉप्स की बात करें तो राइस, कोकोनट, ऑयल सीड ये हमारी मेजर क्रॉप है वहाँ पे वेस्टर्न कोस्टल Agro-climatic जोन का। अब दोस्तों हमारा बच जाता है गुजरात प्लेन। गुजरात प्लेन में नाम से पता है गुजरात एरिया में होंगी और हमारे ग्राउंड नट, कॉटन यहाँ पे मेजर यहाँ पे आप बोल सकते हो क्रॉप यहाँ पे उगाया जाता है। फिर हमारा अगला है यहाँ पे वेस्टर्न ड्राई प्लेन्स, ये यूनिक है क्योंकि डिजर्ट एरिया है, एरिड एरिया है राजस्थान का। यहाँ पे आप देख सकते हो तो मूंग, बाजरा, ज्वार जो हमारी कम इरिगेशन की या कम पानी की ज़रूरत पड़ती है, ऐसे यहाँ पे फसल उगाए जाते हैं, जैसे मूंग की खेती, बाजरा और ज्वार यहाँ पे वेस्टर्न ड्राई प्लेन्स पे उगाए जाते हैं। लेकिन यहाँ पे लाइव स्टॉक जो रीयरिंग है अच्छी खासी मात्रा में होती है वेस्टर्न ड्राई प्लेन्स में। दोस्तों लास्ट यहाँ पे आप बोल सकते हो आइलैंड्स को अलग ही इंक्लूड किया गया है क्योंकि लक्षद्वीप, अंडमान और निकोबार आइलैंड्स ये यूनिक कैरेक्टरिस्टिक है, इनकी क्लाइमेट भी थोड़ा डिफरेंस है मेनलैंड इंडिया से, और साथ साथ यहाँ पे जो ग्रोइंग पीरियड है वो भी हमारा डिफरेंट है। यहाँ पे राइस, मेज और टर्मेरिक यहाँ पे मेजर क्रॉप उगाया जाता है आइलैंड्स पे। तो ये हमारा दोस्त हो गया पंद्रह Agro-climatic जोन जो प्लानिंग कमीशन के द्वारा डिलीनेट किया गया था कब 1988 में, और डिफाइन किया गया था एफ ए ओ के द्वारा कब 1983 में। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप यहाँ पे आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको यहाँ पे कुछ नया भी सीखने को मिला होगा और कुछ क्लैरिटी आई होगी आपको Agro-क्लाइमेटिक रीजन को स्टडी करने में। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.